Hi guys, welcome back to Amplifierconnection. तो गाइस आज की वीडियो में ना हम बात करेंगे Tractor वाले म्यूजिक सिस्टमों की, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट आते हैं, बंदे करते हैं कि सर मैंने म्यूजिक सिस्टम लगवाया है या फिर लगाया है किसी के Tractor पे, बट जो साउंड बननी चाहिए वो नहीं बन रही है, और मैंने 400 वोट का लगा दिया या 1000 वोट का Amplifier लगा दिया, उसके बावजूद भी जो साउंड बननी चाहिए इतनी वोट में वो नहीं बन रही है। तो इसके पीछे क्या रीज़न है, इसको हम कैसे सोल्व कर सकते हैं और Tractor के लिए जो बेस्ट चीज़ है वो क्या है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम जानेंगे। तो भाई वीडियो को कर दो लाइक और जो नए बंदे हैं वो चैनल को कर लो सब्सक्राइब। तो सबसे पहले चीज़ मैं आपको बता दूं कि पहले जो म्यूजिक सिस्टम लगते थे Tractor पे वो जैसे 44-40 वगैरह होती थी, यानी कि जो 12 वोल्ट पे आईसी चलती थी वही लगाते थे, जिनसे अब काम नहीं चल रहा है लोगों का। बिल्कुल एक डीजे वाला सेटअप चाहते हैं Tractor के ऊपर, क्योंकि जब खेतों में काम करते हैं तो आवाज़ में सुनाई देता नहीं है कुछ भी सॉन्ग वगैरह, खाली Tractor की ही आवाज़ सुनाई देती है। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, उसका सॉल्यूशन निकाला गया कन्वर्टर से, यानी कि जो हैवी वोट के जो Amplifier होते थे उनको 12 वोल्ट से चलाने के लिए एक कन्वर्टर रेडी किया गया। तो कन्वर्टर कुछ इस तरीके का होता है गाइस, जो कि बोर्ड के अंदर अटैच रहता है साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे देखने वाली बात ये होती है कि जितनी वोट का आपका Amplifier है, क्या ये कन्वर्टर उतनी पावर उसको दे पा रहा है, आपके Amplifier को उतनी पावर दे पा रहा है। 12 वोल्ट से जो कन्वर्टर करके ये जैसे 12 वोल्ट से मान लो पचास जीरो पचास डीसी बना रहा है ये, ठीक है। तो क्या वो जो आप सामने इसके लगा रहे हो बोर्ड या Amplifier लगा रहे हो इस पे, क्या ये उसको प्रॉपर वोल्टेज दे पाएगा जो आप चाह रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ें देखने की होती हैं। तो मेरे हिसाब से अभी जो मार्केट के अंदर जो बोर्ड होते हैं उनमें इतना ज़्यादा हैवी कन्वर्टर होता नहीं है जो कि एक अच्छी खासी आउटपुट दे सके, ठीक है। यानी कि अगर आप वोल्टेज ले रहे हो बढ़िया, तो उसके साथ साथ आपको प्रॉपर एम्पियर की भी ज़रूरत होती है। तो जिस कन्वर्टर के अंदर, यानी कि जिस Amplifier board के अंदर, कन्वर्टर के अंदर ज़्यादा जो मोसफेट आपको दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर, जैसे 3 3 6 और यहाँ सामने कुछ 4 और लगे हैं, यानी कि 10 इसके अंदर मोसफेट लगे हुए हैं। और इसकी जो कोयल है इसके अंदर वायर भी थोड़ी सी मोटी लगी हुई है, ठीक है। तो ये कन्वर्टर काफ़ी अच्छा है। तो जिसके कन्वर्टर के अंदर ज़्यादा मोसफेट लगे हों वो कन्वर्टर आपको लेना चाहिए, या फिर वो कन्वर्टर लगा हुआ बोर्ड आपको लेना चाहिए। और एक चीज़ यहाँ पे आपको करनी है कि जब आप वायरिंग कर रहे हो तो वायरिंग थोड़ी सी मोटी यूज करें, यानी कि जो वायर आप बैटरी पे लगा रहे हो और Amplifier में दे रहे हो, ठीक है, वो भी प्रॉपर मोटी गेज की वायर का यूज़ करें। और जो स्पीकर्स के अंदर जा रही है वो वायर भी आपको मोटी यूज करनी है, ठीक है, तब जाके आपका जो सेटअप है Tractor का, म्यूजिक सिस्टम है, वो अच्छा खासा बज पाएगा। दूसरी चीज़ होती है जो Amplifier की आउटपुट होती है उसी के हिसाब से स्पीकर लगाओ, तभी आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। अभी Amplifier आप लगा रहे हो 400 वोट का और उसके ऊपर स्पीकर आप लगा रहे हो दो दो हज़ार वोट के, कोई हज़ार वोट का लगा रहा है, कोई 1500 वोट का लगा रहा है, तो उसमें तो भाई देखो Amplifier की जान निकलनी ही निकलनी है, ठीक है। और ऐसा लोग करते क्यों हैं वो भी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर देखो ये जैसे बोर्ड है मार्केट से, मान लो ये बोर्ड ले लिया बंदे ने, तो यहाँ इसके ऊपर 12400 वोट लिखा हुआ है, तो सामने वाला बंदा ये सोच लेता है कि ये बोर्ड तो 12400 वोट का है, तो इस पे मैं आसानी से लगा सकता हूँ स्पीकर इतनी वोट के। तो भाई इन चीज़ों को देख के आप बोर्ड मत लो, ये 12400 वोट का नहीं है, इसके अंदर 4 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो ये 200 वोट का स्टीरियो बोर्ड है, ठीक है। तो जो बोर्ड की आरएमएस होती है या जो Amplifier की आरएमएस होती है उसी के हिसाब से आप स्पीकर यूज़ करें या सबवूफर यूज़ करें। और अगर जैसे स्पीकर वगैरह यूज़ कर रहे हो तो आप हाई डीबी के जो स्पीकर होते हैं वो यूज़ करें। और जो प्रॉपर एक डिज़ाइन होता है इनक्लोजर का आउटडोर के लिए वो आप यूज़ करें, यानी कि एक बढ़िया इनक्लोजर रेडी करवाएं, ठीक है। उसी के हिसाब से फिर आपको एक अच्छी आउटपुट मिलेगी। और क्या होता है कि जो आउटडोर वाले सिस्टम होते हैं उनकी जो थ्रो होती है वो थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए ताकि दूर तक आवाज़ जाए और दूर तक बेस जाए, तभी एक अच्छा लगता है चीज़ें। जैसे कि होम थिएटर होता है, ठीक है, तो होम थिएटर को घर के अंदर बजाते तो अच्छी बेस आती है, बाहर रखते हैं तो बेस नहीं आती। तो उसी प्रकार जो आप Amplifier ले रहे हो पहले उसकी आउटपुट को चेक करें कि ये इससे प्रॉपर आउटपुट हमें मिल रही है या नहीं मिल रही है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि स्पीकर भी हम मैचिंग के ले लेते हैं, जैसे मान लो बोर्ड ले लिया कोई 200 वोट का ले लिया तो 200 वोट का स्पीकर ले लिया, तो मैचिंग का तो ले लिया, लेकिन जब हम उसको यूज़ कर रहे हैं तो क्या प्रॉपर वो 200 वोट आपको दे रहा है, Amplifier प्रॉपर आपको 200 वोट आरएमएस दे रहा है? तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, तब जाके एक अच्छा म्यूजिक सिस्टम रेडी होता है। तो उम्मीद है आगे चल के आप इन बातों का ध्यान रखेंगे। और एक चीज़ और रह गई गाइज, वो है ये कि इनके अंदर जो प्री Amplifier होता है, यानी कि जो बेस ट्रेबल कंट्रोलर होता है, वो भी थोड़ा सा हैवी लगाएं, हैवी सिग्नल दें बोर्ड को, ताकि अच्छी आउटपुट आपको मिले सामने से।
ठीक है गाइज, तो ये थी कुछ मोटी मोटी सी बातें इन बोर्डों के बारे में। तो उम्मीद है आपको समझ में आई होंगी। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो डाल दो कमेंट में, तो अगर बढ़िया होगा तो मैं एक लंबी वीडियो बना दूंगा इस पर।